Hello everyone, my name is Yogesh और स्वागत है आप सभी का English Guruji चैनल में। गाइस, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम daily use english words और उनकी मीनिंग शेयर करने वाले हैं। अगर आपने इससे पहले के वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं तो उन सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप अगर चाहें तो वहां जाकर उन्हें देख सकते हैं और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर की। सबसे पहला वर्ड है M A K E, make, यानी कि बनाना। Next G I V E, give, यानी कि देना। L E A R N, learn, सीखना। Next W double E P, weep, यानी कि रोना। S T E A L, steal, यानी कि चुराना। Next word F O R G E T, forget, यानी कि भूलना। यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं गाइस आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ। F O R G E T, अक्सर स्टूडेंट इस वर्ड को गलत तरीके से प्रोनाउंस करते हैं, यानी कि उच्चारण करते हैं। वो इसको फॉरगेट कहते हैं। ये फॉरगेट नहीं है बल्कि ये है फॉरगेट, फॉरगेट यानी कि भूलना। Next C O M E, come, आना। C A T C H, catch, पकड़ना। T E A C H, teach, यानी कि पढ़ाना। Next S P E A K, speak, यानी कि बोलना। अगला वर्ड देखिए D R I N K, drink, पीना। W A L K, walk, घूमना। A R I S E, arise, यानी कि उठना। Next B E G I N, begin, शुरू करना। बी I N D, bind, बांधना। नेक्स्ट देखिए B R I N G, bring, लाना। बी ई ए टी, बीट, मारना या पीटना, दोनों ही सेंस में इसका हम यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए बी I D, bid, यानी कि आदेश देना। नेक्स्ट बी I D, bid, बोली लगाना। देखिए जो ये वर्ड है ना बी I D, इस वर्ड को एक ही तरह से प्रोनाउंस करा जाता है बिड, और इसका क्या मतलब है, दो सेंस में इसका प्रयोग करा जाता है, एक तो आदेश देना और दूसरा बोली लगाना, दोनों ही सेंस में इसका यूज करते हैं हम।
नेक्स्ट देखिए B E C O M E become यानी कि होना। सो गाइस ये थे 2020 daily use english words और उनकी मीनिंग। आई होप कि ये छोटा सा वीडियो लेक्चर आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.